क्या आप नीन ना आने के बारे में कुछ बता सकते हैं? मैं लगबख छे सालों से नीन ना आने की वज़ा से परिशान हूँ. तो क्या आप मुझे कोई आसान उपाए बता सकते हैं? नीन ना आने के कई कारण हो सकते हैं. कुछ लोग हैं जो अच्छे से सोते हैं पर वो नहीं जानते कि वो अच्छे से सोते हैं कुछ लोग अच्छे से नहीं सो पाते क्योंकि उनका शरीर शायद कुछ देर ही आराम चाहता है पर वो सोचते हैं शरीर और ज्यादा आराम चाहता है तो वो खुद ही परेशान हो जाते हैं मैं ऐसे कई लोगों से मिला हूँ जो बिल्कुल ठीक है लेकिन उन्हें लगता है कि वो परियाप नहीं सो रहे क्योंकि डॉक्टर के कहे अनुसार वो 8 घंटे नहीं सो रहे वो केवल 4 घंटे सो रहे हैं और सेहत मंद हैं तो ठीक है अगर आप सेहत मंद हैं नींद की कमी महसूस नहीं करते और दिन में 3-4 घंटे ही सोते हैं, तो ये बिलकुल ठीक है, ऐसी स्थिती में होना अच्छा है, और कुछ लोग अपनी मानसिक स्थिती की वज़े से नहीं सो पाते, कुछ लोग ऐसे भी हैं, जो अपनी कोशिकाओं या अपने वंच की वज़े से बनी स्थिती के कारण नहीं सो पाते, अगर आप वैसे हैं, सिर्फ तभी उसे ठीक करना मुश्किल है, जो कि आप नहीं हैं, ठीक है, आप अपने वंच की वज़े से उस स्थिती में नहीं हैं, अगर ऐसा होता, तो आपके शरीर की कोशिकाओं ही किसी ना किसी कारण से आपको सोने नहीं देती, और ऐस करेंगे, फिर आपको नींद आ जाएगी, गहरी नींद, अगर वो काम नहीं करता, तो आसान तरीका है कि आप शून्य मेडिटेशन में दिक्शित हो जाएं, शांभवी से ऐसा होना चाहिए, ज्यादा तर लोगों के लिए शांभवी ऐसा कर देती है, अगर शांभवी काम ना करें, और अगर आप शून्य ध्यान में दिक्शित हो जाएं, तो आप देखेंगे कि उससे नींद की समस्या ठीक हो जाएगी, अगर नींद की कोई समस्या है तो, आप तो बिलकुल ठीक और खुश नजर आ रही हैं, और अगर आप बिना नींद के खुश हैं, तो दिन, कम रित्यो अच्छी है, है न, सिर्फ जब इससे सेहत की समस्याएं हो रही हो, आप परिशान हो तब, अगर काम करते समय आपकी स्थिती ऐसी हो, जैसे आपकी मशीन में चिकनाई की कमी है, नींद सिस्टम के लिए लूब्रिकेशन का काम करती है, जरूरत से कम नींद से आपके अंदर हर चीज में टकराफ पैदा हो जाता है, तो अगर ऐसी टकराफ की स्थिती पैदा हो रही है, तो कुछ चीजें की जा सकती है, एक चीज है चंदरकुंड, योगी यही है, उसमें रोज 15-20 मिनिट बिताईए, आप देखेंगे कि आपका शरी ठंडा हो और शरीर और मन का अपने अंदर टकराफ पैदा करने का स्वभाव चला जाएगा, जब वो चला जाता है, तो आप कितना सोते हैं, ये कोई मुद्दा नहीं रह जाता, बिल्कुल नहीं, हर इनसान को एक बराबर नीन लेना जरूरी नहीं है, ये बहुत ही गलत विचार है, अलग अलग लोगों को अलग अलग स्थर की नीन की जरूरत होती है, और योग का एक पहलू या एक उद्देश्य ये है कि नीन को कम कैसे किया जाए, क्यूंकि सोते समय आप जीवन नहीं जीपाते हैं, है न, लोग कहते हैं हम नीन का आनंद लेते हैं, कोई भी नीन का आनं क्योंकि नीद में आप और दुनिया दोनों का अस्थित्व मिट जाता है अगर आप वाकई सो रहे हैं तो सुबह सुबह साड़े पांच बजे आप सोने का बहाना करते हैं उसमें खुशी हो सकते हैं उसमें सुख हो सकता है मैं समझता हूँ जब घंटी बज रही हो तब आप सोने का बहाना करते हैं उसमें सुख है मैं इंकार नहीं कर सकता मगर जब आप वाकई सो रहे हों तब आपको पता नहीं होता कि वो क्या है आप हम मौजूद ही नहीं होते तो आप नींद का आनंद नहीं ले सकते लेकिन नींद के नतीचे का हम आनन्द लेते हैं नींद से हमें जो मिलता है आराम के रूप में, तनाव मुक्ती के रूप में सिस्टम के सुधार के रूप में हम उसका आनन्द लेते हैं तो अगर आप में ये सुधार बहुत अच्छे से हो रहा है तो हो सकता है कि जितनी नींद की आपको जरूरत है उसमें भारी कम ही आ जाए ये एक पहलू है कुछ दिन पहले कोई मुझसे पाइनियल ग्लैंड के बारे में पूछ रहा था अगर पाइनियल का रिसाव बढ़ जाए आम तोर पर भारत में इसे अमरित जीवन या अमरित कहा जाता है अगर अमरित बहने लगे तो एक चीज ये होगी कि नींद कम हो जाएगी क्योंकि नींद मृत्यू है अगर किसी दिन रिसाव बहुत ज्यादा हो तो आप बिल्कुल नहीं सो पाएंगे ये आम बात है तो जिस भी वज़े से आप सो रहे हैं या नहीं सो रहे या परियाप नहीं सो रहे हैं अगर ये एक मुद्दा है तो सुबह देखिए कि कैसा महसूस हो रहा है अगर अच्छा महसूस हो रहा है और आप पूरे दिन सक्रिय हैं, तो नींद के बारे में भूल जाएए. अगर आप बिना नींद के बिलकुल अच्छे से रह सकते हैं, तो परिशानी क्या है? ऐसा फिलाल नहीं होगा. लेकिन अगर ऐसा होता है, तो परिशानी क्या है मैं आपको आराम की जरूरत है और आप सोते हैं तो ये ठीक है शरीर आराम चाहता है तो या तो गार्डन डिपार्टमेंट या फिर शून्य ध्यान इन में से एक चीज़ से आपको समाधान मिल जाएगा आपको मेंसेता करें दो खंप भार्डन के शाहते हैं याउडन करेंगा पार्ढन करभ जाईटमें से एक चाहते हैं से उकर का से आपको समाधाय करेंगे से खियाओ कर भी मल जाओनाड़ मेंसे जाइए एक पीज़ एक नहार स्सेगma करेंगे हैं उज़िया हैं सहानिर सरा बольш